नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NMF News. हिंदुओं पर आंच आई, अत्याचार हुआ, उनकी मंदिरें तोड़ी गई, उन्हें मारा गया, तो कुंडा से विधायक और जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के अध्यक्ष रघुराज प्रताप सिंह raja bhaiya का गुस्सा फूट पड़ा है। जी हां, रघुराज प्रताप सिंह raja bhaiya ने जिस तरीके से कहा है कि अब जब सब कुछ आपके मुताबिक हो गया है तब आप इस तरीके से हिंसा क्यों कर रहे हैं, हिंदुओं पर क्यों अत्याचार कर रहे हैं, क्यों इनकी मंदिर तोड़ रहे हैं। साथ ही रघुराज प्रताप सिंह का गुस्सा सत्तावन arab desh पर भी फूटा है, जो कि मुस्लिम देश हैं, जो कि हर मुद्दे पर भारत का विरोध करते हैं, जो कि अपने आप को मुस्लिमों का रहनुमा बताते हैं, उनकी भी पोल खोल कर रख दी है raja bhaiya ने और बता दिया है कि इन पर विश्वास क्यों नहीं किया जा सकता है। raja bhaiya ने तमाम बातें कही हैं इस गुस्से में, लेकिन क्यों कही हैं और किसके लिए कही हैं, चलिए आपको बता देते हैं। दरअसल बांग्लादेश में हिंसा हुई क्योंकि शेख हसीना के खिलाफ एक आंदोलन शुरू हुआ, जिसे छात्रों का आंदोलन कहा गया, आरक्षण के लिए आंदोलन शुरू किया गया, लेकिन बाद में इस आंदोलन ने भयावह रूप ले लिया, एक तरीके से आतंक के रास्ते पर बढ़ निकला और फिर बांग्लादेश में तख्ता पलट हो गया। शेख हसीना को घर छोड़कर भागना पड़ा, पीएम हाउस में घुसकर तांडव मचाया गया, आतंकी गतिविधि ऐसी हुई कि पूरी दुनिया सहम गई। ऐसे में शेख हसीना जान बचाकर भागी तो वो सत्तावन मुस्लिम देशों के पास नहीं गई, बल्कि भारत के पास भाग कर आई। भारत ने उन्हें शरण दिया, पीएम मोदी ने उनकी सुरक्षा की और भारत में उन्हें रखा गया है। जिसके बाद कुंडा से विधायक रघुराज प्रताप सिंह raja bhaiya का गुस्सा फूट पड़ा है और उन्होंने एक ट्वीट किया है। ट्वीट में तमाम बातें लिखी हैं और उन्होंने सत्तावन मुस्लिम देशों को जमकर लताड़ लगाई है। raja bhaiya ने अपने ट्वीट में जिस तरीके से बयान दिया है उससे आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से वो बेहद नाराज हैं और उनको गुस्सा आया है। raja bhaiya अपने ट्वीट में लिखते हैं, बांग्लादेश की स्थिति से मन बहुत दुखित दुख में है। छात्र आंदोलन के नाम पर आतंकवाद, आगजनी, हत्या, बलात्कार, लूटपाट क्यों? तख्ता पलट तो हो गया, अब हिंसा किस लिए? हिंदुओं की हत्याएं हो रही हैं, मंदिर जलाए जा रहे हैं। अंतरिम सरकार और बांग्लादेशी सेना अविलंब प्रभावी कदम उठाए, भारतीयों की सुरक्षित घर वापसी सुनिश्चित करे। और हां, विश्व में सत्तावन मुस्लिम देश हैं। शेख हसीना ने वहां ना तो शरण मांगी, ना किसी देश ने शरण दी। ऐसा क्यों? सोचिएगा अवश्य। raja bhaiya ने जिस प्रश्न चिन्ह के साथ छोड़ा है कि सत्तावन मुस्लिम देशों ने ना शेख हसीना को शरण देने की सोची, ना उन्होंने मांगी, बल्कि वो भारत आ गई। इसके लिए आप लोग सोचिएगा जरूर। raja bhaiya दरअसल ये बताना चाहते हैं कि ये मुस्लिम देश जो कि खुद को अपने आप को मुस्लिमों का रहनुमा कहते हैं, वो सबसे बड़े मुस्लिम विरोधी हैं और ऐसी स्थिति में वो ऐसे नेताओं को पनाह नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर शेख हसीना आई तो फिर यहाँ पर भी बवाल हो सकता है। ये वो सत्तावन मुस्लिम arab desh हैं जो कि हर मुद्दे पर भारत का विरोध करने के लिए खड़े होते हैं। हालांकि जब से मोदी सरकार आई, तमाम मुस्लिम देशों ने भारत के सामने हाथ जोड़कर नतमस्तक हुए हैं, लेकिन तुर्की जैसे अभी भी कई देश हैं जो कि कट्टरपंथ के रास्ते पर चल रहे हैं। और इसीलिए raja bhaiya ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जहां पर इनकी आबादी बढ़ी वहां पर इन्होंने आतंक मचाया, देश पर कब्जा करने की कोशिश की, तांडव मचाया, हिंदुओं पर अत्याचार किया, बलात्कार किया, मंदिरें तोड़ी और फिर अपने आतंक से सबको डराया। इसीलिए raja bhaiya ने कहा कि बांग्लादेश से हिंदुओं की सुरक्षित घर वापसी भारत हो, इसके लिए सरकार को कदम उठाना चाहिए और सत्तावन मुस्लिम देशों पर भी लोगों को विचार करना चाहिए कि आखिर उनकी सच्चाई क्या है। बहरहाल जिस तरीके से raja bhaiya ने हिंदुओं के अत्याचार पर दिल खोलकर बयान दिया है और हिंदुओं के लिए वो सत्तावन मुस्लिम देशों से भिड़ने के लिए तैयार हैं, उस पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बने रहिए हमारे साथ। और सत्तावन मुस्लिम देशों पर आप विचार जरूर कीजिएगा कि शेख हसीना वहां क्यों नहीं गई और सत्तावन मुस्लिम देशों ने शरण क्यों नहीं दी। नमस्कार।